SSC JE 2024 5 June Shift 1 का पेपर आपका हो गया है और इस वीडियो में हम 10 मिनट में कोशिश करेंगे कि आपको एक शॉर्ट एंड क्रिस्प पूरा बता दें कि भाई नॉन टेक्निकल पार्ट आपका कैसा रहा, टेक्निकल पार्ट कैसा रहा। तो रीजनिंग में आपको सौरभ सर मदद करेंगे, आपके जीएस वाले पार्ट में आपको शिव सर मदद करेंगे और आपके civil engineering वाले पार्ट में मैं आपकी मदद करूंगा। और ओवरऑल एक कंक्लूजन लेकर आएंगे कि किस तरह का पेपर आज आया है और आने वाली शिफ्ट्स के अंदर आपको किस तरह से अपनी अप्रोच रखनी चाहिए, किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, उनका डिफिकल्टी लेवल क्या है, कितने न्यूमेरिकल थे, कैसा ओवरऑल पेपर रहा है, सो that कि आप आने वाली शिफ्ट के लिए अपनी एक अच्छी तैयारी के साथ, एक अच्छे माइंडसेट के साथ पेपर देने जा सकें। तो चलिए सर शुरुआत करते हैं।
बिल्कुल सर।
ठीक है ना। तो भाई अगर यहाँ पर बात की जाए, सबसे पहले मैं सिविल वाला पार्ट आपको बताता हूँ। देखिए सिविल वाले पार्ट के अंदर अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ, ठीक है ना, तो क्या क्या क्वेश्चन आए हैं, ठीक है ना, पहले आपको बता देता हूं। देखिए एक तो परमिबिलिटी से रिलेटेड सवाल आया कि उसकी यूनिट जो है, कुछ ऑप्शन बनाए गए थे, आपको बता, बताना था कि जैसे परमिबिलिटी की यूनिट होती है सेंटीमीटर पर सेकंड, तो इनमें से चार ऑप्शंस में से कौन सी आ, किसकी यूनिट परमिबिलिटी की तरह होती है, तो इस तरह से एक क्वेश्चन बनाया है, ठीक है ना। फिर एक बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सॉइल निकालने के लिए उसके ऊपर एक न्यूमेरिकल पूछा गया था आपसे, ठीक है, तो बियरिंग कैपेसिटी पे आपको एक्सपेक्टेड रहता है। फिर वहीं पर रेक्टेंगुलर वियर पर पिछले साल भी इसी तरह से एक सवाल पूछा गया था, ठीक है ना, तो आपसे कोफिशिएंट डिस्चार्ज का कैलकुलेशन पूछा गया था। ऑल्दो अगर मैं इस साल की बात करता हूं तो न्यूमेरिकल करीब बच्चों का कहना, ज्यादातर जब जितने भी बच्चों से बात हुई है उनका कहना है अट्ठारह बीस न्यूमेरिकल थे, जो कि कह सकते हैं कि एक अच्छा खासा नंबर है SSC JE के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर वहीं पर timber is coated with which material to prevent it from corrosion, ठीक है ना। ऑल्दो इस सवाल का मुझे बहुत ज्यादा लॉजिक नहीं बिल्ड हुआ क्योंकि टिम्बर और कोरोजन ये साथ में फिट नहीं बैठता है, लेकिन जिस बच्चे ने भी बोला है हम ये मान के चल सकते हैं कि हो सकता है स्टील को कोरोजन से बचाने के लिए हो सकता है, या फिर टिम्बर को पानी से बचाने के लिए हो सकता है, इस तरह का कोई सवाल हो सकता है, ठीक है ना। या फिर आप ये कह सकते हैं कि टिम्बर पे आप कौन सा आ, बेस इस्तेमाल करते हैं जिसके अंदर एंटी कोरोसिव प्रॉपर्टी नहीं होती, तो इस तरह का एक सवाल टिम्बर पे बन सकता है जो कि जिसका आंसर व्हाइट लेड बनता, ठीक है ना। प्लाईवुड के ऊपर एक सवाल पूछा गया कि भाई स्ट्रेंथ किस फैक्टर पे डिपेंड करेगी, तीन चार ऑप्शन बन सकते थे, जैसे कि नंबर ऑफ लेयर्स या थिकनेस या फिर आपने किस तरह का प्लाईवुड है उसके बेसिस पर एक सवाल बन सकता है। मैच द फॉलोइंग का भी एक सवाल था जिसमें कि आपको डैम का नाम दिया गया था, टाइप ऑफ डैम दिया गया था, जैसे कि मैंने आपको क्लास में बताया था आर्क डैम होते हैं, अर्दन डैम होते हैं, रॉकफिल डैम होते हैं, ठीक है, उसकी एक टेबल बनाई थी अलग अलग क्लासिफिकेशन के तौर पर, तो उस तरह का मैच द फॉलोइंग सवाल हो सकता है, ठीक है ना। फिर वहीं पर अगर मैं बात करता हूं कॉलम, एक ये दोनों तो सवाल लगभग एक जैसे ही हो गए। फिर आ जाते हैं कैंटिलीवर बीम पे। कैंटिलीवर बीम दी थी और उस पर एक पॉइंट लोड अपवर्ड डायरेक्शन में लगाया था और आपसे ये पूछा गया था कि मुझे ये बता दीजिए कि किस जोन में कंप्रेसिव कंप्रेसिव स्ट्रेस जनरेट होगा, किस जोन में टेंशन डेवलप होगी, तो ये आपको डिटरमाइन करके उसमें बताना था, ठीक है। फिर वहीं पे स्लेंडरनेस रेशियो का फॉर्मूला पूछा गया था जो कि स्टील का एक सवाल बन गया। फिर एक न्यूमेरिकल वेलोसिटी हेड पर भी बना था।
अच्छा, इसमें बच्चों ने यह भी कहा है कि एक्सकेवेशन की यूनिट पूछी गई थी, एक प्लिंथ एरिया पर भी सवाल आया था कि प्लिंथ एरिया रेट दिया गया था, प्लिंथ एरिया दिया गया था और total cost of the building based on plinth area method आपसे पूछा गया, ठीक है ना। वहीं पर अगर हम बात करते हैं तो मैग्नेटिक बियरिंग के ऊपर एक न्यूमेरिकल भी आया था सर्वेइंग से, जिसमें कि आपको ट्रू बियरिंग दी गई थी, ठीक है ना, डिक्लिनेशन की वैल्यू दी गई थी और आपको मैग्नेटिक बियरिंग कैलकुलेट करके बतानी थी। तो सर्वेइंग का बहुत एक्सपेक्टेड सवाल है, ठीक है ना। फिर आउटटर्न के ऊपर बेस्ड एक डेफिनेशन थी कि भाई आउटटर्न जिसको आप टास्क कहते हैं कि एक आदमी एक दिन में कितना काम कर सकता है, तो उसके ऊपर वैल्यू नहीं पूछी लेकिन उसके ऊपर डेफिनेशन बेस्ड एक स्टेटमेंट बेस्ड सवाल पूछा है। वहीं पे विच फेलियर अगर इन द लूज सैंड, तो आपको पता है जैसे लूज सैंड में क्विक सैंड कंडीशन डेवलप हो सकती है, ठीक है ना, वहीं पे कोहेजनलेस सॉइल के अंदर लिक्विफैक्शन डेवलप हो सकता है। तो क्या कंडीशन थी वो पूरा सवाल तो बच्चे नहीं बता पाए हैं, ठीक है ना, लेकिन आपसे लूज सैंड के ऊपर लिक्विफैक्शन आप कह सकते हैं या फिर क्विक सैंड कंडीशन कह सकते हैं, उस पर भी एक सवाल है। और हमारा डेटाबेस भी ये कहता है, ठीक है ना, टेक्स्ट बुक का, कि भाई लूज सैंड पर काफी ज्यादा सवाल क्विक सैंड कंडीशन पे सबसे ज्यादा बार बनता है पेपर के अंदर, ठीक है ना। Best soil for construction purpose, ये भी एक सवाल पूछा गया, जिसे सवाल SSC JE ने पहले भी पूछा है, जिसमें कि इसका आंसर लोम सॉइल था। इस बार क्या ऑप्शन बनाए हैं उस ऑप्शन के बेसिस पर ही हम बेस्ट सॉइल को चूज कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि इस बार भी लोम सॉइल ही एज एन ऑप्शन बनाया गया हो, ठीक है ना। Which cement is suitable for mass concreting, तो बिल्डिंग मटेरियल्स का भी एक मास कॉन्क्रीटिंग बेस्ड सवाल है, जिसके कि आप कह सकते हैं लोहिट सीमेंट, ठीक है। फिर what is the size of the thread for plastic limit, तो आपको पता है प्लास्टिक लिमिट जब हम निकालते हैं सॉइल मैकेनिक्स के अंदर तो थ्योरेटिकल सवाल हो गया सीधे सीधे तीन एम एम, ठीक है। फिर वहां पर एक साउंड इंटेंसिटी, आप देखिए इस बार मैंने आपको खासकर बोला था 2023 में भी ये चीज ऑब्जर्वेशन में मिली थी कि आपसे एयर पोल्यूशन, साउंड पोल्यूशन और साथ के मतलब साउंड कह लीजिए, नॉइज कह लीजिए, ठीक है ना, और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, तीन तीन टॉपिक्स में से दो टॉपिक पर हर शिफ्ट में सवाल आएगा। और इस शिफ्ट के अंदर भी अगर आप बात करते हैं तो आपका एयर पोल्यूशन से सवाल बन गया, सॉरी नॉइज पोल्यूशन से साउंड इंटेंसिटी वाला एक यूनिट पूछ लिया, और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पर भी इस बार सवाल बनाए कि, और वो भी डोमेस्टिक सीवेज पर सवाल बनाया इन्होंने, ठीक है ना। फिर एक स्लोप कंपैरिजन था कि भाई आपको एक सिंपली सपोर्टेड बीम दी गई है, लोड वन, ठीक है ना, फिर आपको लेंथ उसकी दी गई है और इन दोनों के बीच में आपको जो स्लोप का कंपैरिजन था वो बनाकर देना था। हो सकता है इसको रेशियो के टर्म्स में भी पूछा जा सकता है या कंपैरिजन टाइप का भी बनाया जा सकता है कि भाई स्लोप ए में ज्यादा डेवलप होगा या बी में ज्यादा डेवलप होगा। इसी टाइप का एक सवाल हमने डिफ्लेक्शन का कल रात को ही किया है, ठीक है। फिर आ, एक सवाल ये भी बना है, ये एक काफी नया सवाल है, ऑल्दो आपने देखा होगा ये भी हमने भी नहीं पढ़ाया है, ठीक है ना। One litre of sea water has approximately dash grams of salt. Although हम लोग जितने भी सवाल आप देखते हैं पास्ट ईयर के हिसाब से भी और क्लास के हिसाब से भी देखें तो ड्रिंकिंग वाटर से ज्यादातर हमारे सवाल बनते हैं, लेकिन कभी सी वाटर के रिस्पेक्ट में सवाल ना बनने की संभावना रही, ना इस तरह से कभी पहले किसी और एग्जाम में भी बना है। इस बार एसएससी ने इस एक सवाल को एडिशनली इस बार डाला है, सी वाटर के रिस्पेक्ट में मुझे बता दीजिए कि एक लीटर में कितना आपका यहां पर सॉल्ट कितने ग्राम हो सकता है, तो इसका सही आंसर 35 ग्राम है, ठीक है ना। फिर वहां पर एक सवाल ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस पर भी बना है, ठीक है ना, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस पर भी बना है हाईवे से, ठीक है। फिर बच्चों का कहना यह है कि व्हीकल बेस्ड सवाल भी बना है इनेमल पेंट से, ठीक है। तो इनेमल पेंट में क्या व्हीकल आप इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि वार्निश का करते हैं, ठीक है ना। ऑल्दो ये सवाल भी हमने, तो अब अगर यहाँ पे देखें तो well foundation unit of measurement आपसे पूछी गई है, तो यूनिट ऑफ मेजरमेंट, अच्छा फाउंडेशन से आपसे नॉमिनल कवर बेस्ड सवाल भी पूछा गया है, और कंडीशन आपको सीवियर कंडीशन दी गई थी कि सीवियर कंडीशन में मिनिमम नॉमिनल कवर आप क्या रखने वाले हैं, ठीक है। फिर साथ के साथ ओजोन में भी आपसे एक सवाल बना है कि ozone layer is dangerous to only humans, animals not human, animals and human both, ठीक है। तो एक सवाल ये भी बना है। फिर वाई प्राइमिंग इज रिक्वायर्ड, तो आप पंप्स में प्राइमिंग करते हैं, ठीक है ना, क्यों करते हैं, तो प्राइमिंग से रिलेटेड सवाल पहले भी SSC JE पूछ चुका है, अगर मेरे को सही याद आ रहा है तो 2023 में ही पूछा था, ठीक है ना। Kharif crop at time period, kharif crop का टाइम पीरियड पूछा, अच्छा ठीक है ना। तो खरीफ क्रॉप का अगर आप देखते हैं तो राबी क्रॉप पे हो सकता है अगले शिफ्ट में पूछ ले, जैसे कि इस बार खरीफ पे पूछा है, ठीक है ना। अभी खरीफ क्रॉप पे हमने दो दिन पहले ही मॉक टेस्ट में भी सवाल किया। कॉलम्स यूलर्स अजम्पशन, तो अजम्पशन बेस्ड सवाल है कि भाई यूलर्स अजम्पशन, इस पर भी हमने सवाल किए हैं। Confining pressure and deviator stress is, uh, is given at final stress at the failure to be determined. तो बेसिकली आप देखें तो ट्राइएक्सियल टेस्ट से सवाल पूछा गया shear strength of soil से। Heat of hydration is maximum for which box compound, तो आपको पता है चार बॉक्स कंपाउंड होते हैं, उसमें से सबसे ज्यादा heat of hydration C three produce करता है। सेप्टिक टैंक की मिनिमम विड्थ, तो मैंने आपको कैप्सूल नोट्स के अंदर भी ये लगभग जितने क्वेश्चन अगर आप देख रहे हैं तो कैप्सूल नोट्स के अंदर आपको ज्यादातर क्वेश्चन के आंसर मिले। अगर आपने सिर्फ कैप्सूल नोट्स भी पढ़े हैं तो मुझे लगता है कि इसमें से अभी जितने क्वेश्चन मैंने आपको बताए ज्यादातर आपने आंसर किए होंगे। और आपके पास वो कैप्सूल नोट्स नहीं है तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, Shubham Agarwal sir Testbook, video के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और आप टेलीग्राम से उस कैप्सूल नोट्स को डाउनलोड भी कर पाएंगे। फिर minimum number of contour points to establish any point, ठीक है, तो कंटूर से भी एक सवाल बना है कि भाई आपको कितने number of contour points develop करने पड़ते हैं, एस्टेब्लिश करने पड़ते हैं अगर आप किसी पॉइंट को एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, ठीक है ना। फिर एक हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के ऊपर बेस्ड डेफिनेशन बेस्ड सवाल है, अगेन थ्योरेटिकल सवाल, ठीक है ना। Effective length is maximum in which of the following cases, ठीक है ना। अगर वन, जैसे कि आपको पता है कि कॉलम अलग अलग कंडीशन के हो सकते हैं, एक एंड हिंज हो सकता है, एक एंड फ्री हो सकता है, वो one end free one end fixed हो सकता है, बोथ एंड फिक्स्ड हो सकते हैं, बोथ एंड हिंज हो सकते हैं। तो हमको पता है कि Indian standard code I S four five six recommend करता है, ठीक है ना, अलग अलग केसेस में अलग अलग वैल्यू। जैसे कैंटिलीवर कॉलम में मैक्सिमम ज्यादा होता है, टू एल होती है ना, ठीक है। तो कैंटिलीवर कॉलम क्या हो गया, one end fixed and one end free, तो इसमें सबसे ज्यादा होनी चाहिए। एक सवाल इस तरह का भी है। Which compound is responsible for early hardening of rapid hardening cement, तो रैपिड हार्डनिंग सीमेंट से भी सवाल बना है। और आप जानते हैं कि सीमेंट और ब्रिक से सबसे अच्छा, ब्रिक का साइज भी पूछा गया था पेपर में, इसके साथ साथ मुझे याद आता है। तो मैं ओवरऑल अगर मैं सिविल से बात कहूं तो जितने भी सवाल अभी तक बच्चों ने बताए हैं, ठीक है ना, उस हिसाब से कोई भी टॉपिक से बाहर एक ही सवाल हमें मिला, वो था ये वाला सवाल, ठीक है ना, जिसमें कि हमने देखा कि सी वाटर के केस में उन्होंने ये पूछ लिया हमसे कि मुझे ये बता दीजिए कि भाई कितना एक लीटर पानी में कितना ग्राम ऑफ सॉल्ट हो सकता है। तो एक आध दो सवाल आप ऐसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ऐसे अगर बहुत ज्यादा सवाल होते तो हम ये कह सकते थे कि हाँ पेपर को बहुत अलग तरीके से बनाया गया है।
ऑल्दो आने वाली शिफ्ट के अंदर मैं यही कहूंगा कि भाई एग्जैक्टली तो नहीं कहा जा सकता कि इसी शिफ्ट के पैटर्न को फॉलो करेगा, बहुत हार्ड पेपर बनाएगा नहीं बनाएगा, लेकिन इसको बेस मानते हुए आप ये कह सकते हैं कि हाँ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि भाई 20 न्यूमेरिकल इस तरह की इस तरह से आपकी अगली शिफ्ट में भी हो सकते हैं, जो कि ऑन एन एवरेज पिछले साल अगर आप निकालते हैं, उससे पिछले साल का देखते हैं तो 15 रहा है। और अभी एक ही शिफ्ट से हम ये नहीं तय कर सकते कि एवरेज नंबर क्या है, लेकिन हम 20 न्यूमेरिकल इस शिफ्ट को देखते हुए कह रहे हैं। तो अभी तक जितना बच्चों का कहना यह है, मेरा इसमें अपना कोई व्यू नहीं है अभी तक, वो मैं चारों शिफ्ट के बेसिस पर बनाऊंगा, लेकिन अभी तक बच्चों का यही कहना है कि पेपर का लेवल जो था शिफ्ट वन के अंदर मॉडरेट था। अब आ जाते हैं रीजनिंग के ऊपर। चलिए सर, सर प्लीज।
चलिए, तो अभी आपने देखा कि civil engineering का एग्जाम कैसा रहा। अभी हम रीजनिंग को एक बार फटाफट से समराइज कर लेते हैं। अगर मैं लेवल की बात करूं तो इजी टू वेरी इजी रहा, ठीक है ना। टफ दो क्वेश्चन या फिर मॉडरेट कह लो, दो क्वेश्चन ऐसे देखने को मिले जिनको बच्चा ये कह रहे कि यार वो क्वेश्चन थोड़े से लेवल के थे, अदरवाइज पूरा जो पेपर है उसको हम इजी कह सकते हैं। नंबर सीरीज के दो क्वेश्चन देखने को मिले, सिंपल, दोनों की दोनों सीरीज जो है वो एडिशन बेस्ड जो है बच्चे बता रहे हैं कि डिफरेंस बेस्ड जो सीरीज थी। मिरर इमेज के सिंपल क्वेश्चन आए हैं दो। वाटर इमेज आपको पता है वर्टिकली, इसमें आपका हॉरिजॉन्टली इन्वर्जन होता है, इसमें आपका वर्टिकली इन्वर्जन होता है। ये एक अलग पैटर्न थोड़ा सा हम बोल सकते हैं, पैटर्न अलग नहीं है, मतलब संख्या बढ़ा दी है। मैथमेटिकल इक्वेशन से दो क्वेश्चन अब तक पूछे जाते थे बॉडमास बेस्ड। ये वो वाले क्वेश्चन है जिनमें हम ये कहते हैं कि किन दो चिन्हों को आपस में इंटरचेंज करें कि जो इक्वेशन है एकदम से टकाटक हो जाए, मतलब ठीक हो जाए। इस बार इससे दो की बजाय चार क्वेश्चन, दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा बढ़ाए, हालांकि लेवल इजी रखा है, लेवल घटा दिया है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा दिए हैं बॉडमास बेस्ड क्वेश्चन के। डायरेक्शन के दो क्वेश्चन आए हैं जिसमें जैसा पता चल रहा है बच्चों के थ्रू वो वो वाले क्वेश्चन आए कि ए बी के कंपैरेटिव में नॉर्थ ईस्ट में है, बी सी के कंपैरेटिवली में होते हैं ना इस तरीके कंपैरिजन बेस्ड, तो वो वाली डायरेक्शन के दो क्वेश्चन देखने को मिले हैं। सिटिंग अरेंजमेंट के दो से तीन क्वेश्चन आए हैं जिसमें दो सर्कुलर बेस्ड आए हैं और एक तीन कर सकते हो आप। सिटिंग अरेंजमेंट के तीन क्वेश्चन है, दो सर्कुलर है, एक लीनियर है। दो आसान आए थे, एक थोड़ा सा बता रहे हैं बच्चे की थोड़ा लेंदी थी एक सिटिंग अरेंजमेंट, तो आ, बाकी दो नॉर्मल आए जो कि 30 सेकंड के अंदर बच्चे ने जैसा मेरे को बताया 30 सेकंड में उसने वो सिटिंग अरेंजमेंट बना ली थी। नंबर एनालॉजी के चार क्वेश्चन आए थे जिसमें सिमिलर सेट के दो क्वेश्चन देखने को मिले हैं, ठीक है, याद रखिएगा नंबर एनालॉजी के चार क्वेश्चन है जिसमें सिमिलर सेट के दो क्वेश्चन आए हैं, उसमें से सिमिलर सेट का एक क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट उसको बता रहे हैं बच्चे। वर्ड फॉर्मेशन ये मैं बता देता हूं, ये एक पैटर्न जो कि अभी तक एसएससी नहीं पूछता था, इस बार पूछा। हालांकि मैंने पढ़ाया था ये पेड बैच के अंदर और यूट्यूब पर भी। ये वो वाले क्वेश्चन है जिसमें एक वर्ड को पहले आपको अल्फाबेटिकली अरेंज करना था, स्पेनिश वर्ड आया था, पहले आपको स्पेनिश को अल्फाबेटिकली अरेंज करना था और फिर आपको ये बताना था कि कितने ऐसे लेटर हैं जिन्होंने अपनी पोजीशन को चेंज नहीं किया है, कितने ऐसे लेटर हैं जो उसी पोजीशन पर बने रहे हैं जो कि ओरिजिनल वर्ड में है।
चलिए फिगर कंप्लीशन के चार क्वेश्चन यहाँ पर भी हमें देखने को मिला है कि पहले दो क्वेश्चन आते थे, यहाँ पर दो नंबर एक्स्ट्रा पूछे गए, चार क्वेश्चन आए हैं फिगर कंप्लीशन से। सिलॉक की बात करें तो एक अभी तक दो क्वेश्चन आते थे, इस बार तीन क्वेश्चन पूछे हैं, पॉसिबिलिटी बेस्ड नहीं आए हैं, फ्यू और ओनली फ्यू वाले भी नहीं आए हैं, सिंपल आए हैं, जो सिंपल पैटर्न पर आया, डायरेक्ट कंक्लूजन, इनडायरेक्ट कंक्लूजन और चेन रूल, इन्हीं पर बेस्ड स्लॉग आपने बना लिया। तो हमारे लिए अच्छी बात है कि स्लॉग ज्यादा टफ नहीं आ रहा है। एम्बेडेड फिगर अगेन दो ही आते थे, दो ही आए हैं। कोडेड ब्लड रिलेशन तीन क्वेश्चन आए हैं, जैसा कि आपको बताया था कि आजकल ट्रेंड बढ़ रहा है कि एसएससी कोडेड की तरफ जा रहा है और उसी को फॉलो करते हुए कोडेड ब्लड रिलेशन के तीन क्वेश्चन आए हैं। वेन डायग्राम के दो से तीन क्वेश्चन आए हैं, जिसमें से आ, दो क्वेश्चन वैसे आ रहे हैं कि जिसमें बोल दिया मेल, रैबिट और डॉग का वेन डायग्राम, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं ऐसा, और एक वो आता है जिसमें कॉमन पार्ट होता है, तो वेन डायग्राम का भी आ, वैसे वेन डायग्राम का भी एक क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिला है। तो मोटा मोटी अगर मैं बोलूँ तो आ, जो रीजनिंग है वो ईजी ही आई है, ठीक है ना, टफ बिल्कुल नहीं आई है। डाइस इस बार नहीं पूछा है, क्लॉक कैलेंडर पहले भी नहीं पूछता था, बार बार चिल्ला चिल्ला के मैं गला दुखा देता था कि कहता कहता कि कैलेंडर नहीं आता है, क्लॉक नहीं आता है, और इस बार भी क्लॉक कैलेंडर नहीं आया है, डाइस भी नहीं आया है हालांकि, ठीक है। तो ये ओवरव्यू रहा है। स्टिल अगर कोई चीज़ मैं मिस कर गया हूँ तो आप कमेंट में बताइएगा, मैं आपको बता दूंगा। चलिए अभी हम जान लेते हैं जीके के बारे में। चलिए welcome sir.
Yes so guys देखिए, जीके की अगर हम लोग बात करने जाएं तो जीके में इस बार भी मैं कह सकता हूं कि ऐसा बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन पार्ट नहीं था कि आप लोग ना कर पाए हों। जिसने भी रेगुलर टेक्स्ट बुक पर सेशंस देखे हुए हैं, अगर आ, कुछ मेरे मैराथन सेशंस भी देखे होंगे, उन्होंने पूरे सेशंस नहीं देख पाए होंगे तो ईजिली कर पाए होंगे, ठीक है। और लगभग जितने भी बच्चों का फीडबैक आ रहा है तो 35 से लेकर के अब 40 तक ईजिली सभी ने किया हुआ है। और मैं जहां तक मानता हूं कि इंजीनियर अगर इतना कर पा रहा है तो बहुत अच्छा है। देखिए जीके जीएस में बात करने जाएं तो इस बार पॉलिटी का जो वेटेज है ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा था। और पॉलिटी से अगर मैं बात करने जाऊं तो दोस्तों पॉलिटी की आप ये मान करके चलिएगा कि सात से आठ क्वेश्चन आए हुए हैं। मैंने पहले भी आपको बताया था, अभी मैं फिर से बता रहा हूं। मैंने आपको बताया था दोस्तों कि पॉलिटी में जो पार्ट आपका फिफ्थ होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। पार्ट फिफ्थ में आप प्रेसिडेंट पढ़ते हो, वाइस प्रेसिडेंट पढ़ते हो, पीएम के बारे में, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में, अटॉर्नी जनरल के बारे में, आप साथ में पढ़ते हो कैग के बारे में, सुप्रीम कोर्ट पूरा पार्ट है, ठीक है। तो देखो यार इसको एकदम रट्टा मार लो। मैं तो कहता हूं अभी जिनका शिफ्ट में पेपर बचा है ना, जाओ मेरे का सेशन देख लो और पूरा घोल बना करके पी जाओ, शिव बाबा की जड़ी बूटी है, काम आएगी आपको ये, ठीक है। सो गाइस देखिए प्रेसिडेंट से लगातार तीन चार क्वेश्चन आए है ना, किसी में इलेक्शन से जुड़ा हुआ पूछ रहा है, किसी में उसके पद से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछ रहा है, सुप्रीम कोर्ट के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो ये देख करके चले जाएगा। आर्टिकल जो है अमेंडमेंट भी पूछा गया है दोस्तों, ठीक है। तो इस बार अमेंडमेंट भी काफी सारे आए और लगभग वही सब अमेंडमेंट थे जो हम लोगों ने किए हुए हैं, चाहे वो आप नाइन्थ शेड्यूल की बात करने जाए, लैंड रिफॉर्म की, चलो मुझे लगता है मैं कुछ थोड़ा भावनाओं में आ गया क्योंकि सिंपल अच्छा सा क्वेश्चन आया था। चलिए सो देखिए वो भी आया आपका सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट आया है, वन जीरो थ्री अमेंडमेंट आया है, तो सिंपल सा क्वेश्चन पार्ट रहा है यार, ठीक है। ज्योग्राफी की अगर हम लोग बात करने जाएं तो ज्योग्राफी में देखिए एक रिवर वाला क्वेश्चन क्वेश्चन रिवर या डैम की बात कर सकते हैं, तो डैम से जुड़े हुए क्वेश्चन भाखड़ा नांगल डैम या फिर बाणसागर डैम की बात करने जाएं, इडुक्की डैम की बात करने जाएं, ठीक है, वो क्वेश्चन मिले। बाकी अगर मेरे से क्वेश्चन कोई मिस हो जाता है तो आप बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। दूसरा हमको एक क्वेश्चन मिला है ज्योग्राफी में, एक अरावली जो माउंटेन वाला है, तो उसमें टाइप पूछा गया है, कैटेगरी पूछी गई थी। तो मुझे लगता है इस बार थोड़ा सा पॉलिटी का वेटेज ज्यादा हुआ है, ज्योग्राफी का थोड़ा सा कम हुआ है। ज्योग्राफी का लगभग बारह से तेरह क्वेश्चन रहते थे, बट इस बार पॉलिटी का ज्यादा हो गया, जो चार से पांच क्वेश्चन होते थे सात से आठ क्वेश्चन निकल गया, ठीक है। साइंस के क्वेश्चन की अगर मैं बात करने जाऊं तो अर्थ वॉर्म पर क्वेश्चन आया दोस्तों, ठीक है, सोडियम क्लोराइड से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया था, अमोनिया से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया, कोई सेप्टिक टैंक वाला भी क्वेश्चन इसमें हमें देखने को मिला हुआ है। तो साइंस से अभी तक जो मुझे क्वेश्चन मिले हैं छह से सात क्वेश्चन मिले हैं, और मुझे उम्मीद है कि जहां तक साइंस से लगभग दस से बारह क्वेश्चन रहे होंगे। तो जो बच्चों को याद नहीं रह पाए हैं वो मुझे नहीं मिल पाए हैं, ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको याद है तो कमेंट सेक्शन में पूरा का पूरा जाकर के कॉपी पेस्ट मार दीजिए। देखिए हिस्ट्री में कोई क्वेश्चन अभी तक नहीं मिला है दोस्तों मुझे, ठीक है, तो डेफिनेटली ऐसा तो है नहीं कि कोई क्वेश्चन नहीं आया होगा, जरूर आया होगा, बस मुझे एक ही क्वेश्चन मिला है, that is a quit India movement का, ठीक है। इसके अलावा भी डेफिनेटली क्वेश्चन जरूर आए होंगे, तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हाँ, स्टैटिक जीके डेफिनेटली देखने को मिला है, डांस वाला सेक्शन आया हुआ तो दोस्तों, ठीक है, मैंने ऑलरेडी डैम्स वाला जो पार्ट था वो आपको स्टैटिक उसमें ज्योग्राफी में ऐड कर दिया। तो स्टैटिक जीके में आपको जो डांस वाला क्वेश्चन है वो एक ही मिला है, जो बिहार से जुड़ा हुआ आपका झिंझिया डांस था, जो फोक डांस है वो वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा, इकोनॉमी में अभी तक मुझे एक ही क्वेश्चन मिला है, तो इकोनॉमी में ज्यादातर दो से या तीन ही क्वेश्चन आते थे। इकोनॉमी में एक मनी बेस्ड क्वेश्चन मिला है जिसमें टाइप्स ऑफ मनी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, ठीक है। और अगर बात करने जाए करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर पूरा दो हज़ार तेईस का था, जिसमें आपके एक ब्रांड एम्बेसडर से जुड़ा हुआ क्वेश्चन था, आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर का अपॉइंटमेंट पूछा गया था। दूसरा अगर मैं बात करने जाऊं तो आपका इसमें किसी अवार्ड से जुड़ा, पद्मश्री से जुड़ा हुआ कोई क्वेश्चन था, और साथ में एक क्वेश्चन जो है आपके किससे जुड़ा हुआ था, रेलवे के चेयरमैन से जुड़ा हुआ। तो ओवरऑल मतलब जो जीके का पैटर्न था इस बार बहुत अच्छा था। अब बाकी सर आ जाइए तो एक फाइनल ओवरव्यू दे देते हैं।
तो सर मैं एक फाइनल इन्फॉर्मेशन भी बता देता हूँ, क्योंकि अभी जो बच्चे अभी पेपर देकर आए हैं और हो सकता है कई सारे बच्चे अगले साल के लिए अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो, तो SSC JE 2025 का जो नया बैच है आप लोगों का वो 28 जून से शुरू हो जाएगा।
जी सर।
जो बच्चे सीबीटी वन का पेपर देकर आए हैं और सीबीटी टू की अपने आप तैयारी शुरू करेंगे, उनके लिए जो नया बैच है, ठीक है ना, वो 24 जून से शुरू हो जाएगा। और आरआरबी जेई का भी आपको पता है कि जुलाई में ऑफिशियल कैलेंडर है, वो कहता है कि आपका नया नोटिफिकेशन जुलाई में आ जाएगा, जो कि अभी हमारा जून चल ही रहा है, ठीक है ना। तो आरआरबी जेई की भी नई जो बैच है उसकी जो क्लासेस हैं वो 28 जून से शुरू हो रही हैं, ठीक है ना, तो आप उसके लिए भी ऑप्ट कर सकते हैं। और रही बात आज की शिफ्ट की, तो सर सिविल में तो मतलब जो टेक्निकल का पार्ट है उसमें बच्चों का कहना यही है कि मॉडरेट पेपर रहा है, हम ना टफ कह सकते हैं ना इजी कह सकते हैं।
रीजनिंग इजी है ये।
रीजनिंग लगभग इजी आई है।
हाँ,
एंड सर जी ठीक है, तो जीके भी कहना है ये है कि इजी है।
जीके भी इजी था सर।
ओवरऑल इजी कह सकते हैं हम तो।
हाँ, तो आने वाली शिफ्ट में देखना होगा कि कैसा रहेगा, लेकिन अभी की शिफ्ट को देखें तो एक कंक्लूजन यही है कि जो पेपर है आपका वो मॉडरेट लेवल का रहा है ओवरऑल, ठीक है ना, और आप एक निश्चिंत होकर अपना पेपर दे सकते हैं।
ओवरऑल।
और रही बात नोट्स की और आपके क्लासेस की, तो क्लासेस अभी भी चैनल पे आप के लिए लगातार चल रही हैं, आप अपडेटेड रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, और मन में कोई भी दुविधा हो, कोई भी आपको लगती है बात, तो वीडियो के नीचे कमेंट कर दें, और जितनी भी बातें आज लिख सकते हैं लिख दीजिए, सो that कि हम आप लोगों की बातों को जान पाएं और उसके ऊपर जो भी आपको बेस्ट सोल्यूशन हो सकता है, एडवाइस हो सकती है, वो दे पाएं, ठीक है ना। इसके मन बाकी हर एक चीज हम पर छोड़ दीजिए, हम कोशिश करेंगे। इसलिए आज हमने भैया अपना डेरा अपने स्टूडियो में डाल लिया है, ठीक है ना, पूरी तरह से, और यही है हम, ठीक है ना। तो जो दिक्कत आ रही है बताते जाइए, उसको सॉल्व करते चले जाएंगे, सो that कि आप एग्जाम में अच्छे से अच्छा कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर।
Thank you so much.
Course.